हाँ जी दोस्तों स्वाग तरह आपका नेक्स फार्मल के यूट्यूब चैनल में और आज हम जिसकी वीडियो बना रहे हैं वो है बाई मल्टी क्रॉब मशीन यानि कि सभी तरह की फसले बीच्टी और फसलों के साथ आप इन मशीनों के अंदर खाद की बिजाई भी कर सकते हो तो जो जो ग्रीन वाली मशीन दिख रही आपको इसके परके में पूरा बिताएंगे टोटल आज अपने पास तीन ने उरे मशीन देख रहे हैं और इनके प्राइज और इनके अंदर क्या क्या डिफरेंस हैं वह आपने साथ बाई है शेहरी बाई और यह अपने को बताएं तो यह शहरी बाई से हैं और यह अपने को बताएंगे कि यह मशीनों के अंदर क्या क्या चाहूंगा कि जो यह मशीन अपने बनाई हुए हैं मतलब इसका कारण क्या सब्सक्राइब सबसे पहले तो नमस्कार सभी किसान भाईयां को और आए अब आप जानते हैं इसको दो बॉक्स वाली बोलते हैं दो बॉक्स के करण यह है अभी इसमें आप फटिलाइजर का यूज नहीं कर सकते इसमें यह जो बॉक्स है यह तो काम आएगा आपका गेहों और जो आर जो ही आपका जैसे मक्का बीटी कोटन ठीक है और अगर आप चाहो तो मूंग ठीक है और आपका एरिंडी विगारा सूर्ज मुखी उसके लिए गाला ठीक है अब यह दो बॉक्स वाली आगे अगर आप चाहो भी हमने साथ में सीड्रिल के खाद का विजाई भी करना जैसे बीज के साथ है अलग चलाते हैं के खाद तो इसमें आपका अलग अलग चलेगा खाद अलग और पीज अलग इसमें बॉक्स अलग भी आगा यह जो बॉक्स है यह है आपका खाद के लिए अपर खाद के लिए ठीक है यह बॉक्स आएगा आपका वही गेहूं के लिए गेहूं ज तक के यह काम करेगा और यह आपका बड़े टेक्टर के लिए पंताली से उपर जो टेक्टर है यह तेरा फाड़े के यह देखने में दोनों सेम है कोई फर्क निया से में बस्तों यहां पर देख रहे हैं कि यह ब्रश आपने लगा रहा रहा ना मतलब इसका बैनिफिट कई बर बीज का साइज अवकल एक जैसा नहीं आता कई कंपनियों यह जाता है जैसे आपका एक कई बार आ इसमें नहीं आगया तो वह आगे लेकर गूमता रहता है ठीक है तो यह ब्रश इसलिए लगाए गया यह यह यहां से दभाव बनाएगा वह दाना गया गेर के अगर िचे करें जो करेंगा यह बदाने के लिए इसको आप अपने इसाब करेंगा तो आपने सेट नीच घाल होता है शाइव मतलों जैसे एक इसके अंदर यह बताया था आप यह यह अपर बाद में आपने देखा होगा सिख यहां तो ऊसमें स्थ है आपको घ्राडी चेंज और तूल कि साइता से रही करना पड़ता है ठीक है थीडर के लिए हमारा चार्ट लगा है सभी अधी भर एवी पहल दktóय gefेड उन्म प्रफी और और व् ermbs jours कर सकते हैं तो आप यह से मैं बात कर रहा था आपने देखा होगा यहां पर गराडी चेंज करके आपको करना पड़ता है तूल की साहिता से खोलने मशीनों में चलता है यह फिर नया हम आगे आपका वो क्या था वो गेर बना हुआ होता था जैसे कोई मोटर सांकिल वाला यह वैसे उसमें त वीच्छक पर करके गेर थे शुमुक्त को जी ती थी आपका टाइम जैसे बीटता जाएगा वैसे वैसे क्या होगा ना वह गिंए अपने-पने-पने लागने तो उसके वजए से वहां भारती है ना नया लगाया इसमें यह लगाया पांच बढ़िज सिस्टम बॉम तो को तो किसमें बहुते हैं आप लगा धिया तो कि अपने इसको क्या करना है आपको तूल की जूरूरत नहीं है सब्सक्राइब करका इसको सिर्फ ऐसे करो अपने यहां इसे लिए मुण फीन लागा ते के-स बीदैब को पता कोई भी चीज खराब पुगेर था खराब होता है इसमें कोई भी चीज आपका गिसाही वाली भी नहीं ठीक है और जैसे यह पाइपों की बहुत शिकायत आती है मेशीनों के अंदर जैसे पाइप बंद हो जाती है यह वह सलवटें पड़ जाती है सरदियों में जाम हो जाती है तो वह मतलब फिर यह जो पाइप आपने लगा रहा है इसका कोई सल्यूशन निगाला आपने हां सर यह स्पेशल स्प्रिंग वाली पाइप है ठीक है इसमें एक तो आपका जैसे चोक नहीं होगा पाइप जैसे यह बैंड है आम कहता वह पाइप सर्गियों में जैसे बिलकुल जाम हो जाता यह पाइप बिलकुल सॉफ्ट है नाइलोन की लबड़का है ठीक है और यह आपका सिप्रिंग वाला ऐसे दबाने से पीज ने दपता है ठीक है इसमें ट्रांसपेरेंट बीज आपका जाता हुआ दिखता रहेगा ठीक है उपर से बीज आएगा निचे तक आपको दिखता यह जैसे बीज डालना है ठीक है ठीक है तो यहां पिछे कई बार कोई बंदा मालो जुरूरत है पिछे अपने गूमता रहता है तो वह उसको रुकने के लिए बैठ सकता है इस पर आप एक मौक्के पर इस पर कोई गटा वगरा भी रख सकते हो अपना ठीक है इसको अटान अपने निचे इसको मैं आपको करके दिखाता हूं जैसे अब क्या था अब यहां पर लगना है तो अपने दोन सिस्टम दिया हुआ ठीक है इस पर आप शोकर सिस्टम लगा दिया ठीक है अब ड़कन अपने खोला अब अब अपने बंद करने कोई किसी भी लॉक की जुरू करने तो इसको फोलेंगे अपने अब युब अगर आपको सेफटी के लिए लगाना इसको तो अब लगा भी सेटिक है और अगर अपने इसके गरंटी वरंटी यह लॉक मतलब यह जो है यह जैसे बॉक्स में आपने देखो जैसे बीज का थोड़ा बहु जैसे सर्चु का अब सर्चों का वीज कोई बन्दा डालिए ड़ीड को बन्दार को डाला है उसको अपने 1 किलो 600 ग्राम पर करना तो इसमें इसव अगर्णी तो इस दोनों साइड़ फिर साइड़ और आगे मतलब आप बताओ मशीन की जैसे एक दो फास यह ते लिए जैसे अपने ये पिस्टॉल के अंदर को या आपने क्या इन्वेंशन किया हुआ अपने पिस्टो लगा हुए हमारा उन्हीर सभिशन शिटर लगा हुए हमारा थाल फास पिचंट लगा हुआ कहा ili शिवा-शिज वाला वॉप्स कॉट के वह तल ले अपने मशीन और म Haven रह जाता है यह तो इसल टूट नेका यह मशीन को जाब होने का डिकता है पने ईस कि यहां से दो जो पार्ट के बना हूए दो पार्ट है डो पार्ट प्लास्टिक आइए कि खराब नहीं होगा ठीक है यह तो इसके ऊपर गुमता है यह इसके अंदर चलता है यह जाम हो जाता था तो दोड़ा भी पानी आने से यह इनवारमेंट में थोड़ी नमी आगी तभ यह लगा हुआ है इसमे झाल के लगवार इसको रिपेर कर सकते क्सी नेट यह जाम हो गया है और वह अपको यह खोलना पड़ जा चाहर है लिए फ्ऱिया तो फेल्स्ट नहीं दो ला गॉड़्ट दिया हुए इसको अपल लग रगा दो आप और वह आपका सीटरिल घर पर कुले किक ही है अपने यहां पर आप इसको लाख रिपास टोगघा के बंट की साथ ठीखर के साथ यह नब के साथ है अगभी के साथ का थिक जैसे पीछत तो प्ला तो अपने बात कुछिता है आपको जिता बांगना discovery क्राइब कृता हुटके जिता बांगना हुटा सेट करकू अब यचिप बाद भासे करो ne करनाकर्य हाइब टिक है कि अपने नहीं कम जादा हुगा तो यहां से आपको निकालना है और यह पार्ट आपका नया लग जाएगा, यह बेल्डिंग नहीं है, घर पर ही कहने का मतलब आपका चीजे जो भी आपको इस्यू आता है, घर पर रिपेर कर सकते हैं, ठीक है, और यह जैसे अपने इधर गरीन वाली मिशीन देख रहे हैं, यह आपने बोला, टैरा टैनी की मिशीन आ जाती है, और यह अलग अलग जो अपने रहारी आप से जहां पर यह क्ता यह क्या काम होती है, जैसे अपने इंडिया में अज़कर एब तरह की क्रॉप की तरह यह आपका सूर्ज मुखी ठाट और आपका चना के लिए धीड और एक डॉलर मक्का आता है बड़े वाला मक्का वो इससे और यह मूंफली के लिए इसमें आपको जो भी इसका प्राइज उसके साथ आपको तीन तरह का वाईगा ठीक है और तो तो सब्सक्राइब की बात कर रहे थे हैं तो यह साइड में यह गरारी और पड़ी है यह जो लगे होए ना चाहिए वीज को बोने के लिए टिक है यह कशल स मंचैश ठीला मंने यह एपम सपेशल और पर त्यार कर वाया हम सुथ है कि आप सкиशव कि मनुद्धकी का अटा खैस यह निया मंचैनल ख्रश्यां मुहिए रगारी पीश हॅ का यह जो आपना इसके अंदर लगता है इसमें खंचा बना हुआ जैसे आम नॉर्मल इसे अपने यह लगाते हैं पुराणी सेडिल में देखा हुआ अगर यह बोल्ट डिला हो गया आपका तो यह गुमेंगा गुमेंगा तो यह गुमता रहेगा प्लेट की बार जाम हो जाती हो गुम अगर अगली बात करें जैसे हर एडिया की सबसे लोग ना जैसे जो फसल के बीच में जो टाइन की जो स्पेस होती है तो उसके लिए आपने क्या सिस्टम की है जैसे आपने बोला कि आपकी जो मशीने वो डिलर्शिप भी है अलग लग जगाओं पर करनातका तक आपने बो सब्सक्राइन की दूरी का और यहांते लग है तो वह आपने कैसे मैंने किया हुआ उसको इसमें क्याना हम उसी साफ से इसको मैंने आप कर सकते हो अभी बाइड डिफॉल्ट यह साथ इंची पे है ठीक है यहूं की जो विजाई करते हैं आप 6 इंची 7 इंची अपने डिमा बाइड में लगा हुआ यह आप वोल्ट डिल अगर के आप इसको स्पेस को कम यह जदा कर सकते आप चाहूं तो जितना इंची पांसे लेकर 6-7 जितना बोलो उसी साथ से इसको आप सैट भी कर सकते हो और अप मेरे से बनुआ भी सकते हो अलग से बनाने सकते हो आप अगर इसके बार अपने सीड्रिल एक साइड से अपने स्टार्ट कर दिया नेक्स बार अपने को क्या ट्रैक्टर को गुमा के लगाएंगे तिक अपने को यह चलो दो पुराने इसका साथ है तो नेक्स टाइम लगाएंगे वी साथ ही चोड़ने हाँ जो आजकल जो कई उसमें कहा ना टाइम की शोल्ट है यह आप एक बार इसको सेट कर दो यह पीछे से हो जाएगा आगे नहीं आना पड़ेगा ठीक है यहीं से आजाएगा अच्छा हैंडल दिया हुआ यहां पर गास पूस भरता है तो यह टूटने का ड्रका निकल जाएगा आपका साथ की तीक है यह साथ की साथ मारका नेक्स टाइम आपको टायर उसके उपर जलाओ मारके के ऊपर जो निशान लगा हुआ है वापका नाप बिल्कुल सही लाए इसलिए यह लिगा दोनों सा इसको आप चाहों टेक्टर के हिजाब से वह कम ज़्यादा यहां से आगे पिछे ठीक और अगर अपने मशीन जैसे दिखने में काफी है वी लग रही है और अगर आपने इसके वजन की बात करें कितना वर्जन है लग वाग इसका मशीन तर इसमें साड़े 300 kg वजन है तीन पिछास कि लोग वंदो तो साथे 3 कौनल होगा है फुल हैवी मेंटीरियल है ठीक है हर चीज की इसमें गरंटी है यही तो जो भी मेंटीयल इसमें यूज किया गया वह सूपर क्वाल्टी का सुपिरियर बिल्कुल एक नंबर क्वाल्टी का बैरिंग तक आपको बढ़िया क्वाल्टी के में इसमें यूसी बैरिंग जो कंबाइन वगएरा में इंज होते हैं इसी बज़े से इसका वेट थोड़ा है एक ट्रक्टर के पिछे ड़ला हुआ हम सीट्रिल देखना अपने ट्रक्टर के साथ कामता रहता हुआ तो उसमें के अगर कामपेगा तो यह बीज करेंगा तो फिल ट्रक्टर के टायर बगएरा दबते होंगे नीचे वजन इतना जाता है तो हां साथे 300 kg इसका हो गया इसमें आप कोई 60-70 kg सी किलो बीज भी डालोगे तो लगवग चार सब्सक्राइब तो उसमें के ट्रक्टर का आपका टायर दबेगा तायर दबेगा आ जैसे आपको सवागा बगार लगा के लेवल किया हुआ उसका टायर दबेगा उसके लिए हमारे पास इस पैचल फीचर है सब्सक्राइब यहां पर टायर आएक तो यह तो दबेगा यहां से जो हल आएगा टेक्टर के टायर की लाइन में आए एक यह एर पीछे वाला इसक कि थोड़ा लंबाई ज़्यादा हो जाए जादा हो जाए ठीक है तो वह ज्यादा अगर जमीन बैथेगा तो हल को फिर कर कि वह प्रॉपर जैने की आप कहने का मतलब तीन इंची पे आपने बीजवह का दो इन ची और तो इसको दो इंची आप नीचा कर दो नीचे इस वा बाकी के जितने भी अपने ताइन है उनका लेवल लेवल बराबर रहेगा ठीक है जी ओके यह बहुत अच्छा निकल यह टकन जो आपने लगा रहा है यह वाला इसमें बच गया अपना ठीक है तो इसको खोलो आप यहां से निकल और अगर इसी मशीन से जैसे आपने बोला कि है जाते हैं और फिर इससे अपने मका भी सकते हैं इस में आप मक्के साथ खाद का बीजाई कर सकते हैं कहने का मतलब जो भी चीज BACK वाली सीड्रीडsized वाले बॉक्स के साथ बिजाई कर रहे है और आप चाहिए भी पिछे वाले बॉक्स के साथ हमको खाद का यह डिया पी वह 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 आपका फटी लाइजर उसके साथ आपको वाई करना है तिक अलग से तो आप इस ड्रिल में कर सकते हो आपको वह लेने की जुरूरत नहीं ह सब्सक्राइए भी नाइए युकलम करें विचाहिक इसके साथ और अफ़ा है उसके है चाहे आप एक लाइन में बिज्वाई कर सकते हो आप तर आहे हैंदे करेंघता ही अब तो आप थोड़ा साइड में डोनों लाइन में ठीक है अप जैसे अच्छा लागे आपको वैसे बाघ़ा हो यहां पर टीक है यह नाइवारा मार्क दिया हुआ है ठीक है सर्थ फूल करें तो अगे वाली आपको साथ चहिए ना को साथ हो गई इसनली साथ आगर थिया है, साथ पिछ से तीया कर अब आपको डिक्त के दिया आएगा इसले आप जैदROब उसमें आपको अको कपड़ा लगाना पड़ता है यह आते। बिलुकुल है जी एकuld करें आपको कपड़ती यह रहे आपको कपड़ा ने हर तैनल करो everywhere सबसेडी भी आरही है सकेंदर याँ भी अभी अभी आविल नहीं है सबसेडी सर हो जाएगा ठीक है टाजस्तान में आपको टाएना में मिल जाएगा ठीक है और अपना दोस्त वीडियो देख रहा है कई और स्टेट से तो वहां दिटेलर के से अलग आलग जैसे मेरा यूपी में डिलर है करनाटका में में डिलर है ऐसे डिलर आप डिलर में डिलिडारग अपको सीधा मैं अने टंवर वरक ओक तो दोस्तों हम शेरी भाई का नंबर जो है इनका वो डिस्क्रिप्शन में दे देंगे और वहां पे आप कॉल करके आपने कहीं डिलीवरी करवानी है तो वहां पे आपको मशीन एविलेवल करवा देगी तो बात आगे अधर प्राइज की सबसे में खासियत है प्राइज क्य तो अगर अपने वह बात करें तीन बॉक्स वाले फटी लाजर का वो जैसे मैंने आपको बता है यह 75,000 रुपे वह गैराटाइज का आगया आपका वह गैराटाइज का आगया सर्व 70,000 रुपे उसमें वह तेना टाइन वाला था यह गैराटाइज यह सतरहाएज रुपे लेकर पड़ेगा यह भी तीन बॉक्स वाल रहा है मल्टी को चीक है चलो लास्ट में के बात है को नेक्स फर्मर के थुरू आता है हमारा नाम लेकर तो उसमें कोई है डिसकाउंट होगरा जूर करें और जो भी मानतान होगा भाई वो आउन टेबल आपको जरूर करेंगे संग्रिया से हमने ये वीडियो बनाई है संग्रिया में है सर्बन इंप्लीमेंट के नाम से बाइका शुरू मैं आल इंडिया यह डिलिवरी देते हैं आपका इनसे कॉंटैक्ट कर सकते हो और बहुत थैंक्यू भाई आपका दन्यवाद अब्सक्राइब कर लें और चैनल क कर दो